और एक बात मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूँ, ये बड़ा ही पेट क्वेश्चन है, कभी-कभी आप लोगों के मन में भी संकल्प विकल्प आता होगा। मैं एक बात स्पष्ट कर देना चाहता हूँ, क्योंकि यह बहुत ही आज की तारीख में सबसे ज्वलंत प्रश्न है और इंक्वायरीज में भी बच्चे प्राय पूछते हैं और क्लास में भी बच्चों की जिज्ञासा बनी रहती है कि सर मैं यूपी PCS दे रहा हूँ, मैं बीपीएससी दे रहा हूँ, मैं यूपीएससी दे रहा हूँ। तो उनको ऐसा प्रतीत होता है कि पता नहीं यूपीएससी, बीपीएससी, यूपीपीसीएस का अलग-अलग इतिहास होता है। पहली बात तो मैं आपको यह बताऊं कि दोनों में 90% चीजें कॉमन है। कॉमन इसलिए मैं बता रहा क्योंकि सिलेबस आपका एक तरह का है, ओके। दूसरा क्या है कि आपको तीनों में एक तरह की समझ विकसित करनी होगी। जैसे कई बच्चों को लगता है अगर हम पॉइंट्स में लिखना है, पॉइंट्स में आप यूपीएससी में भी लिख सकते हो, बीपीएससी में भी, यूपीपीसीएस में। तो अब कई बच्चों को लगता है अगर पॉइंट्स में लिखना है तो मुझे तथ्यों से काम चल जाएगा। नहीं, आप पॉइंट्स में तब लिख पाओगे, पॉइंट्स तब बना पाओगे जब आपके मस्तिष्क में एक उसके पीछे एक बड़ा सा समझ रहेगी, एक, एक व्यापक समझ आपके पीछे होगी, तो उन समझ में से कुछ पॉइंट्स निकाल कर आप लिख सकते हो। अगर आप चाहोगे कि मैं पॉइंट्स नोट से, कॉपी से या कहीं से लेकर और मैं फिर एग्जाम हॉल में जाके पॉइंट्स लिखूं, तो वो इतना बड़ा छलिया है कि जब परीक्षा भवन में आप जाओगे तो पॉइंट्स बिल्कुल उड़ जाएंगे। ये केवल हिस्ट्री की ही बात नहीं, सारे विषयों की बात है। तो आपको पहली चीज है कि पूरे सिलेबस की जानकारी चाहिए और सिलेबस की जानकारी, जानकारी नहीं, आलोचनात्मक सोच भी चाहिए, ओके। अब देखिए दूसरा क्या, दूसरी चीज यह है कि आप अगर आज स्टेट सर्विसेज में देखोगे, जैसे मैं यूपी PCS के क्वेश्चन का उदाहरण और भी जैसे मैंने ये क्वेश्चन बैंक आपको दिया है, आप इस क्वेश्चन बैंक को देखिए, इसमें आपको तीनों के क्वेश्चन है, पहले यूपीएससी के क्वेश्चन, फिर यूपीपीसीएस के या बीपीएससी के और यूपीपीसीएस के, तीनों के क्वेश्चन है। और फिर लास्ट में मैंने क्या किया है, इसमें लास्ट में मैंने आपको कुछ संभावित प्रश्न करके डाला हुआ है जो मैंने 15-20 क्वेश्चन कुछ पीछे से प्रेरणा लेकर, कुछ वर्तमान में गढ़ के, कुछ नई पुस्तकों के आलोक में मैंने प्रश्नों को गढ़ा हुआ है कि आपको कहीं भी वो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो तीनों के क्वेश्चन को डील करने का मतलब है कि हमें जो 10% का फर्क नजर आता है, जिसको हम क्वेश्चन के माध्यम से भर देते हैं, क्वेश्चन की प्रकृति कई बार अलग-अलग हो जाती है। अब देखिए, जैसे कॉमन प्रवृत्ति यह है कि पिछले मैं 2-3 वर्षों से महसूस कर रहा हूं कि यूपीएससी के प्रश्नों को ज्यों का त्यों एज it is ले जाकर स्टेट सर्विसेज में रख दिया जाता है। तो वहां पर जो उस लोकल जो, जो किसी क्षेत्र विशेष में तैयारी कर रहे होते हैं और जो सिर्फ यूपी PCS के लिए तैयारी कर रहे होते हैं या बीपीएससी के लिए कर रहे होते हैं, तो क्या होता है कि उनको वो 20 परसेंट क्वेश्चन में दिक्कतें आ जाएगी, क्योंकि वो इतिहास लेखन से संबंधित क्वेश्चन हो जाता है या सोर्सेस ऑफ़ स्टडी से जोड़कर पूछ देते हैं। तो वैसे क्वेश्चन उनकी परिधि से बाहर हो जाता है और वहीं वहीं पर जो दिल्ली से जाते हैं बच्चे या कुछ इस तरह के, वो बाजी मार ले जाते हैं। तो वैसी उसकी भरपाई पहले करनी है। तो आप अगर समग्र तैयारी करते हो तो पहला फ़ायदा होगा वो 20 से 25 परसेंट क्वेश्चन जो विश्व इतिहास में, मॉडर्न हिस्ट्री में और एंशियंट और मिडेवल में, विशेषकर सेकेंड पेपर में, वर्ल्ड हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री में तो वैसे ही ज्यों का त्यों उठाकर रख, रख देते हैं, तो वहाँ पर आप लीड ले जाओगे। फिर 20 परसेंट क्वेश्चन स्टेट सर्विसेज के स्पेशलाइज्ड होते हैं जो यूपीएससी में वैसा कभी नहीं पूछते। तो उसमें यूपीएस इसमें तैयारी करने में हम ध्यान रखते हैं। जैसे देखो आप, ये मैंने यहाँ पर डायग्राम बनाया है और राजनीतिक आपको लेता हुआ चल रहा हूं। तो अगर यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है तो राजनीति को थोड़ा सा हम नेग्लेक्ट करके और प्रशासन, अर्थव्यवस्था, समाज, संस्कृति और इतिहास लेखन और सोर्सेस ऑफ स्टडी, इसको हम ज्यादा इंफेसाइज करते हैं। ये पीरियड है मौर्योत्तर काल का, लेकिन मैं सबको कवर करते हुए आपको नोट डाउन कराते हुए चलूंगा। और राजनीतिक इतिहास में तुरंत यूपीपीसीएस और बीपीएससी का वह 20% क्वेश्चन हमें ध्यान में आ जाएगा, जिसमें कि स्पेसिफिक रूलर बेस्ड क्वेश्चन हो सकते हैं जो यूपीएससी में नहीं होता है। जैसे खारवेल की उपलब्धियों पर प्रकाश डालिए, कलिंग के शासक खारवेल की उपलब्धियों पर प्रकाश डालिए, सातवाहन शासक गौतमीपुत्र शातकर्णी की उपलब्धियों पर टिप्पणी कीजिए, शक शासक रुद्रदामन की उपलब्धियों पर प्रकाश डालिए, कुषाण शासक कनिष्क के राजनीतिक और सांस्कृतिक क्षेत्र में महत्वपूर्ण उपलब्धियों पर चर्चा कीजिए। तो इस प्रकार से वह प्रश्न जो स्पेसिफिक रूलर बेस्ड डालते हैं उनको मैंने अपने क्वेश्चन बैंक में भी रखा हुआ है और स्पेसिफिकली उसको हम डील कर देते हैं। तो आपकी तैयारी अब कंप्लीट हो गई। आप वो 25% उन प्रश्नों पर भी आपकी पकड़ है जो यूपीएससी की परिधि के अंदर है और यूपीएससी की तैयारी के मध्य बच्चे प्राय उसको कर पाते हैं, स्टेट सर्विस वाले उससे वंचित रह जाते हैं। और 20% वैसे क्वेश्चन पर भी आपका कमांड है जो स्पेसिफिक स्टेट में थोड़ा अलग करके पूछते हैं। तो हम दोनों तरह के प्रश्नों को एंटरटेन करते हैं। इसलिए आज के बाद आप लोग प्लीज सवाल नहीं उठाइएगा कि हम बीपीएससी दे रहे हैं, हम यूपीपीसीएस दे रहे हैं, हम यूपीएससी दे रहे हैं। आप यूपीपीसीएस दे रहे हो, आप यूपीएससी दे रहे हो, आप यूजीसी दे रहे हो, आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, आप अगर हिस्ट्री का कोई भी पेपर पीटी दे रहे हो, मेंस दे रहे हो, यह समझ कहीं जाने वाली नहीं।
तो कोई बच्चे ऐसा नहीं कहेगा मैं यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ, स्टेट सर्विसेज की नहीं कर रहा हूँ। स्टेट सर्विसेज में आप लोग वैसे भी देते रहते हो, नेचुरल है, तो स्टेट सर्विसेज की तैयारी भी पुख्ता होनी चाहिए। मतलब शेर के शिकार से लौटा हुआ शिकारी रास्ते में हिरन को भी नहीं छोड़ता है, जहां जो मिले उसको शिकार करो। इसके लिए मैं दोनों तरह से आपको तैयार करना चाहता हूँ। मेरा ये केवल मोटिव नहीं है कि मैं आपको यूपीएससी में ही तैयार करूँ। इसलिए कोई अगर ऐसा प्रश्न करता है कि सर मैं बीपीएससी का हूँ, मैं यूपीपीसीएस का हूँ, तो इसीलिए आश्चर्य लगता है, या इसीलिए जो काउंसलिंग में होते हैं वो जब बताते होंगे तो उन्हें लगता होगा शायद एडमिशन कराने का ये चक्कर है। ऐसा कुछ नहीं, ऐसा हमारा कभी नियत नहीं होती। हम आपको वही प्रॉमिस करते हैं जिसको निभाते हैं। तो वहां पर ये इसीलिए कहा जाता है क्योंकि हमें इन सभी बातों पर ध्यान देना होता है। आप देखो कि मैंने पूरे क्वेश्चन बैंक में सारे क्वेश्चन यूपी के भी हैं, यूपीएससी के भी हैं और बीपीएससी के।
एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए फ़ोन नंबर पर हमसे संपर्क करें या हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.